हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ajju education live YouTube channel पे एक बार फिर से। तो जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं विशिष्ट ठोस अवस्था युक्तियाँ, जिसको Specific Solid State Devices बोला जाता है, जो कि ELECTRICIAN का बहुत ही अच्छा टॉपिक है, जिसमें से बार बार एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछे भी जाते हैं। यह इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये ELECTRICIAN THEORY का है। वन लाइनर क्वेश्चन जितने भी बनते हैं, यानी पूरा निचोड़ इस टॉपिक का हम देखने वाले हैं। इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अच्छा लगे तो शेयर करना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं विशिष्ट ठोस अवस्था युक्तियां क्या होती है। तो विशिष्ट ठोस अवस्था युक्तियां किन्हें बोला जाता है? तो यह विशेष प्रकार के डायोड्स होते हैं, ट्रांजिस्टर्स आदि होते हैं। यानी जो डायोड और ट्रांजिस्टर्स होते हैं उनको क्या बोला जाता है? ठोस युक्तियां होती है, ये एक टाइप से विशिष्ट प्रकार की। दूसरा हमारा क्वेश्चन आता है आईसी कितने प्रकार की होती है, यानी इंटीग्रेटेड सर्किट। आईसी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ये दो प्रकार की होती है। पहली होती है एनालॉग टाइप की, दूसरी होती है डिजिटल आईसी। एनालॉग और डिजिटल टाइप की। तीसरा हमारा क्वेश्चन आता है दोस्तों, एनालॉग आईसी का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो मैंने आपको बताया था आईसी दो टाइप से या दो प्रकार की होती है, डिजिटल और एनालॉग। तो एनालॉग का प्रयोग किया जाता है, वो किया जाता है रेडियो में, ट्रांसमीटर्स में और रिसीवर्स में, यानी जो छोटे टाइप के रिसीवर्स होते हैं उनमें, या छोटे इलेक्ट्रॉनिक पुर्जे मान लीजिए, उनमें एनालॉग आईसी का प्रयोग किया जाता है। अब बात आती है एनालॉग जो आईसी होती है उनकी पहचान की संख्या कैसे व्यक्त की जाती है। तो उनको इस प्रकार से व्यक्त किया जाता है, उन आईसीयों के numbers C A three zero six eight, T B A one two zero, T B A nine two zero, यानी इस टाइप से इनके नंबर्स होते हैं जिनके द्वारा हम पहचान सकते हैं भी ये एनालॉग टाइप की आईसी है या इंटीग्रेटेड सर्किट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पांच नंबर। अब बात आते हैं डिजिटल आईसी से आप क्या समझते हैं। तो इस प्रकार के आईसी का आउटपुट उसके इनपुट के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी अनुक्रमानुपाती होता है, यानी समान अनुपात में होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है छह नंबर, डिजिटल आईसी में कितनी लॉजिक इकाइयां होती है? तो डिजिटल आईसी में हमेशा चार से लेकर कई लाख तक क्या होती है, चार से लेकर कई लाख तक लॉजिक इकाइयां होती है दोस्तों। ये आपको नोट करना है, MOST IMPORTANT है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रैखिक आईसी की पहचान संख्या बतानी है आपको। तो रैखिक आईसी होती है या जो डिजिटल आईसी होती है उनके पहचान संख्या ऐसे होती है चौहत्तर सौ, चौहत्तर सौ चार, चौहत्तर सौ सोलह, चौहत्तर सौ बीस, चौहत्तर सौ अड़तालीस, यानी ज़्यादातर चौहत्तर से स्टार्ट होती है ये संख्याएं, जिसका हम अंदाजा लगा सकते हैं ये रैखिक आईसी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आठ नंबर, यूनि जंक्शन ट्रांजिस्टर से आप क्या समझते हैं? तो यूनि जंक्शन ट्रांजिस्टर क्या होता है, कहने का मतलब या कहने का तात्पर्य ये है इस क्वेश्चन में, क्योंकि वह ट्रांजिस्टर जिसमें केवल एक पी एन संगम होता है, सिर्फ एक ही पी एन संगम होगा या बिंदु होगा, उसको यूनि जंक्शन ट्रांजिस्टर बोला जाता है दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है नौ नंबर, यू जे टी में प्रयुक्त पी क्षेत्र को क्या क्या कहा जाता है? तो यू जे टी ये भी एक ट्रांजिस्टर होता है यू जे टी टाइप का, तो उसमें जो पी क्षेत्र होगा यानी पी वाला भाग होगा उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है हमेशा एमीटर। क्या बोला जाता है? एमीटर। ये FAMOUS QUESTIONS है, रट लेना इसको। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर यानी एफ ई टी से आप क्या समझते हैं? तो सबसे पहली बात है आपको फुल फॉर्म भी मिल गई है यहाँ पे एफ ई टी की। एफ ई टी की फुल फॉर्म क्या होती है? एफ का मतलब फील्ड, ई से हो गया इफेक्ट, टी से हो गया ट्रांजिस्टर। फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर से आप क्या समझते हैं, ये ये क्या होता है? क्योंकि इस ट्रांजिस्टर में drain current, drain current I A से प्रदर्शित किया जाता है, तो उसके मान का निर्धारण वैद्युतिक क्षेत्र के आवेश के द्वारा किया जाता है, यह आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, एफ ई टी कितने प्रकार के होते हैं? एफ ई टी कितने प्रकार के होते हैं? तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एन चैनल टाइप का, दूसरा होता है पी चैनल टाइप का, यानी एन पी मान लीजिए, एन चैनल और पी चैनल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बारह नंबर, अब बात आती है एफ ई टी का उपयोग किसमें तथा क्यों किया जाता है? तो इसको थोड़ा ध्यान से सुनना, समझ में आ जाएगा। एफ ई टी का उपयोग टी वी रिसीवर्स में, कंप्यूटर्स में, ऑसिलोस्कोप आदि में पावर एम्पलीफिकेशन तथा वोल्टेज वेरिएबल रजिस्टर, जिसको we we are बोलते हैं, वोल्टेज वेरिएबल रजिस्टर यानी वोल्टेज को एडजस्टमेंट किया जाता है उस रेजिस्टेंस के द्वारा, तो उसके अंदर हमेशा एफ ई टी का प्रयोग किया जाता है। समझे आगे होगा आपसे को, सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तेरह नंबर, अब बात आती है एफ ई टी के तीन टर्मिनल्स के नाम आपको बताने हैं, कौन कौन से होते हैं। इसमें तीन टर्मिनल्स होते हैं, एक होता है ड्रेन, एक होता है सोर्स, एक होता है गेट। ड्रेन, सोर्स और गेट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चौदह नंबर, अब बात आती है बी जे टी और एफ ई टी में क्या अंतर होता है। तो बी जे टी में क्या होता है, करंट कंट्रोल डिवाइस होती है ये एक टाइप से, और एफ ई टी क्या होता है, ये वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस होती है, यानी करंट यानी आई धारा को कंट्रोल कौन करता है, बी जे टी, और वोल्टेज को कंट्रोल कौन करता है, एफ ई टी।
समझे आगे होगा आपसी को, यानी एफ ई टी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, एफ ई टी के दो लाभ बताने हैं आपको, कौन कौन से होते हैं। तो इसके दो लाभ होते हैं। पहला होता है एफ ई टी का इनपुट इंपीडेंस हमेशा अधिक होता है। सेकंड है एफ ई टी की साइज छोटी होती है और जीवन लंबा चलता है, यानी लंबे टाइम तक ये खराब नहीं होता है। इफिशियंसी इसकी उच्च होती है, इसी कारण से यानी दक्षता उच्च मानी जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एस सी आर। तो ये तो सभी को पता होगा, फेमस क्वेश्चन भी है। एस सी आर की फुल फॉर्म क्या होती है? Silicon control rectifier. Next हमारा क्वेश्चन है दोस्तों सत्रह नंबर, एस सी आर में कितने जंक्शन होते हैं? तो इसमें कुल तीन पी एन जंक्शन होते हैं। कितने जंक्शन होते हैं? कुल तीन पी एन जंक्शन होते हैं। अब बात आती है एस सी आर को ऑन करने के लिए किस टर्मिनल पर वोल्टेज संकेत दिया जाता है? तो वो दिया जाता है हमेशा गेट के टर्मिनल पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है लेचिंग धारा से आप क्या समझते हैं? तो लेचिंग धारा क्या होती है? धारा का वह मान, ध्यान से सुनिए, धारा का वह मान जिसके कम होने पर एस सी आर खुला परिपथ हो जाता है, तो उसे लेचिंग धारा बोला जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से सुनना, ये इंपॉर्टेंट साबित होगा आपके लिए। डायक, जिसको डी I A C बोलते हैं, तो वो क्या है तथा इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों डायक यानी दोनों दिशाओं में कार्य करने वाला एक विशेष प्रकार का डायोड होता है, यानी दोनों दिशाओं में कार्य करने वाला एक विशेष टाइप का या एक अलग ही प्रकार का डायोड होता है। इसका प्रयोग थायरेस्ट्रॉन गेट सर्किट को ट्रिगर करने के लिए किया जाता है। समझे आगे होगा आपसी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यू जे टी के अनुप्रयोग आपको बतानी है, इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो इसका किया जाता है शो टूथ जनरेटर में, ऑसिलेटर में और टाइमिंग सर्किट में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बाईस नंबर। अब बात आती है दोस्तों यू जे टी कितने प्रकार की होती है? तो यू जे टी होती है तीन प्रकार की। कौन कौन सी? पहली होती है कन्वेंशनल यू जे टी, सेकंड होती है कंप्लीमेंट्री यू जे टी और थर्ड होती है प्रोग्रामेबल यू जे टी। कौन कौन सी? कन्वेंशनल, कंप्लीमेंट्री और प्रोग्रामेबल, यानी तीन टाइप की यू जे टी सर्किट होता है। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन है दोस्तों तेईस नंबर। अब बात आती है मोसफेट कितने प्रकार का होता है? तो ये दो प्रकार का होता है मोसफेट। कौन कौन सा? पहला होता है एन चैनल टाइप का तथा पी चैनल टाइप का। मतलब मोसफेट समझे आगे होगा आपसी को, एन चैनल तथा पी चैनल मोसफेट, और इसके अतिरिक्त इसको डिप्लेशन इन्हांसमेंट प्रकार का बोलते हैं और इन्हांसमेंट ओनली टाइप का बोलते हैं। मतलब पी चैनल और एन चैनल को अलग अलग नाम से प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों चौबीस नंबर। अब बात आती है ट्रायक का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है ट्रायोड ए सी सेमी कंडक्टर।
इसको रट लेना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों पच्चीस नंबर। अब बात आती है ट्रायक में कितने टर्मिनल्स होते हैं, तो इसके तीन टर्मिनल्स होते हैं, टी वन, टी टू और जी। कौन सा? टी वन, टी टू और जी, तीन टर्मिनल्स होते हैं ट्रायक में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इन्वर्टर में मॉस्फेट का उपयोग किस कार्य हेतु किया जाता है? तो वो किया जाता है पावर एम्पलीफायर के रूप में, यानी शक्ति प्रवर्धक के रूप में। यानी इन्वर्टर में मॉस्फेट का उपयोग किस कार्य हेतु किया जाता है? शक्ति प्रवर्धक या पावर एम्पलीफायर के लिए या एम्पलीफिकेशन के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों एस सी आर के उपयोग आपको बता दें हैं कहाँ किया जाता है, तो latching relay, computer logic circuit, overload circuit संरक्षण तथा मोटर स्पीड कंट्रोल आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, ये इंपॉर्टेंट है, किसी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण की विराम अवस्था को चालू अवस्था में लाने के लिए किस परिपथ का प्रयोग करते हैं? तो वो किया जाता है ट्रिगर परिपथ का। कौन से परिपथ का? ट्रिगर सर्किट का। समझे आगे होगा आपसी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन नंबर। अब बात आती है इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? इंसुलेटेड गेट बाइपोलर या आई जी बी टी जिसको हम बोलते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो अधिक शक्ति वाले परिपथ या अधिक पावर वाले जो सर्किट होते हैं उनमें प्रवर्धन तथा स्विचिंग आदि के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। समझे आगे होगा आपसी को। तो दोस्तों ये थे कुछ MOST IMPORTANT QUESTIONS विशिष्ट ठोस अवस्था युक्तियां चैप्टर के, या जिसको Specific Solid State Devices बोला जाता है। तो इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। आप सभी का प्यार इसी प्रकार से बना रहे education live YouTube channel के साथ। जो नया स्टूडेंट है, अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को आपके पास जितने भी व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप है उन सभी में, ताकि हर स्टूडेंट को पता चल सके इन बेहतरीन क्लासेस और बेहतरीन वीडियोज़ के बारे में, ताकि उनको कुछ मदद मिल सके जीवन में अगर वो कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या I T I कर रहे हैं। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, हम आपके लिए बेहतरीन अपडेट लेके आते रहते हैं इसी टाइप से objective type classes, one liner classes और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उनकी स्पेशल वीडियोस। धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका भरोसा हमारा साथ।